अस्सलाम वालेकुम welcome to my new vlog. तो न्यू व्लॉग का हो गया मेरे आगाज़। और व्यूअर्स, मैंने आपको कल ही बताया था कल के व्लॉग में कि आज फ्राइडे का व्लॉग होने वाला है स्पेशल। और स्पेशल क्या है वो मैं आपको अभी थोड़ी देर में दिखाती हूँ, बताती हूँ। अभी मैं जा रही हूँ बेटी को स्कूल छोड़ के घर और वॉक कर रही थी, सांस फूल रही है तो मैं ज़रा थोड़ा रिलैक्स हूँ और नाश्ता वॉक करूँ और फिर आप लोगों से मिलती हूँ ब्रेक के बाद और आपको दिखाती हूँ कि आज का दिन और आज के व्लॉग में स्पेशल क्या है। तो देखते रहिएगा मेरा ब्लॉग और लाइक कर दीजिएगा। अभी मैंने नाश्ते वगैरह से फारिग हो गई। अब स्पेशल क्या है वो मैं आपको बताती हूँ। वो स्पेशल ये है आज के व्लॉग में कि आज है मेरी प्यारी सी छोटी सी मासूम सी बेटी का बर्थडे। ये तो बहुत बड़ा दिन है उसके लिए और वो बहुत खुश है, बहुत एक्साइटेड है और वो भी है स्कूल में। और उस जब तक वो स्कूल में है तो मैं जल्दी से उसकी बर्थडे की तैयारी करनी है। उसके मैं गिफ्ट लेके बैठी हूँ सारे के सारे और उसको मुझे पैक करना है गिफ्ट को और उसके कमरे को पूरा डेकोरेट करना है जहाँ बर्थडे पार्टी होगी। तो आज का स्पेशल ब्लॉग है मेरी बेटी की बर्थडे की Celebration की तैयारियों का। तो सबसे पहले व्यूअर्स मुझे इसके गिफ्ट को पैक करना है। सारी फैमिली मेम्बर की तरफ से इसको जो गिफ्ट दिए गए हैं, वो ही फट गया है, कोई बात नहीं। अब कैमरा पकड़ो और फिर इसके बाद गिफ्ट पैक करो तो मुश्किल तो है, लेकिन ये जितने भी इसको गिफ्ट मिले उनको पैक करना है। बच्चे बहुत खुश होते हैं गिफ्ट से। तो व्यूअर्स एक गिफ्ट पैक हो गया है, बड़ी मुश्किल से हुआ है। मेरे बच्चे पैक करते हैं, अब तो मुझे आदत ख़त्म हो गई है, लेकिन ज़ाहिर अब टाइम नहीं था और बच्चे कर नहीं सके तो मैंने कहा मैं ही कर लूँ। तो एक गिफ्ट पैक हो गया है, मुझे और भी पैक करने हैं गिफ्ट जल्दी जल्दी। तो व्यूअर्स गिफ्ट रैप करने बैठी तो गिफ्ट रैप ही ख़त्म हो गया था। <laughs> तो अब मैं भागी भागी गई, गिफ्ट रैप लेके आई हूँ। और टाइम जो है वो कम है, मुकाबला सख्त है और जब ज़्यादा जल्दी हो ना तो ऐसे ही गड़बड़े हो जाती हैं। तो गिफ्ट रैप ले लिए, जल्दी से गिफ्ट पैक करने मुझे। तो व्यूअर्स गिफ्ट रैप जल्दी से ला के मैंने बाकी सारे गिफ्ट भी कर दिए हैं, रैप पैक हो गए हैं मेरे सारे गिफ्ट। और अब मुझे नीचे जाना है भागे भागे और नीचे जाके जल्दी से डेकोरेशन करनी है। तो अब नीचे आके मैंने शुरू कर दी है डेकोरेशन। और बर्थडे तो सबसे इंपॉर्टेंट चीज़ होती है बलून। तो ये बलून मैंने रात को ही फुला लिए थे क्योंकि ज़्यादा टाइम मेरे पास इतना वो था नहीं कि मैं बलून फुलाती फिर इनको डेकोरेशन करती इनसे, तो इसलिए रात में फुला लिए थे मैंने। और बच्ची के बेटी के आने से पहले पहले मुझे सब डेकोरेट करना, डेकोरेशन हो गई है मेरी शुरू। अब बलूनों को सेट करना है, साइड डेकोरेशन लगानी है। सबसे पहले मैं लगा रही हूँ बैनर बर्थडे का, और ये फायर प्लेस है तो मैंने इसमें मुझे अच्छा लगा था तो मैंने ये लगा लिया। साथ में ये मेरे पास ये भी थे तो मैंने ये भी लगा दिया। अभी इसको टिकाना पड़ेगा, मैंने अभी इसको टेप से लगाना पड़ेगा, तो मैंने अभी मेरा ये डेकोरेशन का पीस था तो इसके साथ टिका दिया है। तो ये बर्थडे का एक बैनर लग गया है।
तो ये जो आधा बैनर आपने देखा मैंने वहाँ लगाया था और आधा मैं मैं लगा रही हूँ इस वॉल पे, इस वॉल पे मैं लगा रही हूँ ताकि ये लंबा सा है। तो ये जब मेरी बेटी यहाँ इस सोफे पे बैठेगी ना अपना केक काटने के लिए तो फिर अच्छा शाइनी सा नज़र आएगा ये। तो अब डेकोरेशन करनी है और ख़तरनाक काम करने जा रही हूँ। मैं चढ़ने लगी हूँ सोफे पे, गिर ना जाऊँ क्योंकि ये जो डेकोरेशन मैंने लगानी है ये इसको फिक्स करना है। ये ये डेकोरेशन है, ये हैंगिंग है, ये मैंने लगाए हैं, इसको मैं फिक्स कर लूँ गिर ना जाए और मैं भी साथ में गिर ना जाऊँ। तो ये लग गए हैं। आसान काम नहीं है भाई, डेकोरेशन करना भी मुश्किल काम है। तो व्यूअर्स ये मैंने हैंगिंग्स लगाई हैं सोफे पे चढ़ के, लेकिन मैं चाह रही हूँ उनको थोड़ा फिक्स कर दूँ, निकल ना जाए। मैंने ये इतनी हैंगिंग थी लेकिन ये मैंने थोड़ा सा जो है ना इसमें थ्रेड लगा दिया तो ताकि नीचे तक आए, ताकि मेरी बेटी जब सोफे पे बैठे तो उसके ज़रा करीब करीब नज़र तो आए तब फ़ोटोज़ खींचें। तो ये अच्छी हैंगिंग्स हैं। और ये सोफे के ऊपर से नज़ारा देखिए नीचे का। तो व्यूअर्स चढ़ी हुई हूँ मैं सोफे पे, अब मैं उतरने की कोशिश करती हूँ, उतर जाऊँ, ऐसा ना हो कि मैं ज़ख्मी हो जाऊँ और ये साथ में मेरी हैंगिंग्स ना गिर जाएँ। भाई बेटी के बर्थडे मनानी है सही सही। तो ये देखिए ये डेकोरेशन मैंने हैंगिंग्स लगाई है, साथ में बैनर भी लगा दिया, बहुत ही अच्छा लग रहा है। तो हैंगिंग के साथ मैंने ये बलून लगा दिया है, ये लाइटनिंग का बलून है, मतलब ये जब लाइट हम बंद करेंगे तो ये ग्लो करेगा। तो ये हैंगिंग के साथ एक बलून मैंने लगा दिया, वैसे ब्लू कलर का है लेकिन चले कोई बात नहीं, गर्ल लिखा हुआ है इसमें, ये काफ़ी है। ये मैं ब्लैंकेट ले आई थी, ये फ्लफ़ी, इसको मेरी चादर मेरी बेटी कहती है इसको, तो ये मैं सोफे पर डाल दिया है ताकि ये थोड़ा डेकोरेशन अच्छा लगेगा। इसमें ये बहुत ही प्यारी सी है, पिंक कलर की भी है, तो ये मैंने सोफे पर डाल दी है। तो अब ये मैं हैप्पी बर्थडे के अल्फ़ाबेट से ये मैं इतना लगा रही हूँ। ऊपर ये बैनर लगा हुआ है ना, तो मैंने कहा कि इसको और डेकोरेट करने के लिए इसको या अल्फ़ाबेट से, ये डोरी के साथ थी तो मैं डोरी तो निकाल दी, मैं अपने हिसाब से इसको डेकोरेट करती हूँ। तो ये हैप्पी बर्थडे का अल्फ़ाबेट से इनको मैं लगा रही हूँ वॉल पे। तो ये टेप हटा दूँ पहले। <laughs> तो ये देखिए आप, ये हैप्पी बर्थडे था, ये पूरी डोरी के साथ आया था, तो मैंने इसको अलग अलग टेप से लगा दिया, तो कितना प्यारा लग रहा है और डिफरेंट भी लग रहा है। साथ में मेरी हैंगिंग्स भी नज़र आ रही हैं ऊपर, और शाइनी हैप्पी बर्थडे है। तो अब तक जितनी डेकोरेशन है मैं आपको दिखा दूँ। देखिए ये बैनर लगा है ऊपर और ये बलून है, ये मेरी हैंगिंग्स है, साथ में जो बलून है मैं साइड में रख दिए हैं। ये मैं ब्लैंकेट लाई थी ये फ्लफ़ी सा ये, और जो अल्फ़ाबेट्स इनको लगा दिया है, ये ज़बरदस्त हो गया है। उसके अलावा ये कि यहाँ पे मैंने फायर प्लेस पे भी लगा दिया है, साथ में उसकी जो क्लास फेलो के साथ उसकी ऐसे फ़ोटो भी है। तो ये फायर प्लेस भी थोड़ा डेकोरेट हो गया, लाइट्स रखी हुई हैं, तो ये मैं जब अंधेरा होगा तो फिर मैं इसको जलाऊंगी तो कैंडल्स जल जाएंगी ये।
अब फाइनली बस ये बलून्स हैं, इनको सेट करना रह गया है। इनको मैं देखती हूँ मैं कैसे या तो हैंग कर दूँ या कहीं कुछ दीवार पे लगा दूँ या फायर प्लेस पे लगा दूँ, ऐसा लगा दूँ कि देखे और खुश हो जाए। तो ये है आज का स्पेशल व्लॉग मेरी बेटी की बर्थडे की Celebration का। और फ्राइडे आपको पता है तो फ्राइडे की मैं तैयारी करती हूँ, तो मुझे झटपट से फ्राइडे की तैयारी भी करनी है और उसके बाद फिर उसका फेवरेट डिनर भी बनाना है। तो ये आज का मेरा व्लॉग था। तो अगर आप लोग को पसंद आया हो तो ज़रूर थम्स अप दे के लाइक कर दीजिए और मेरी बेटी को अपनी दुआओं में याद रखिएगा। और कोशिश करूँगी कि व्लॉग आज ही अपलोड करूँ और आपसे मिलूंगी अगले व्लॉग में। और हाँ, सब्सक्राइब करना नहीं भूलिएगा। खुदा हाफिज़।